नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. शुरुआत एक नए दिन की, एक नए तारीख की, एक नए आरंभ की। शुरुआत एक नए आरंभ की, क्या बात है। पूरे दिन का हाल, साथ ही साथ कैसा बीतेगा आज का दिन, अर्थात दिन बेहतर बीते उसके लिए एक उपाय भी। इसके अलावा सक्सेस की हर राशि के लिए, हर राशि वाली के लिए सफलता की कुंजी का एक नया परचम, एक नई शुभता। शुरुआत करेंगे। आइए जानते हैं आज के ज्योतिष दिशा में प्रवेश करने के रास्ते को और ज्योतिष दिशा के द्वारा सब कुछ पॉजिटिव पा लेने की एक कला को। शुरुआत करते हैं। आइए सबसे पहले आज के पंचांग से परिचय कराते हैं। आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष षष्ठी तिथि है आज। चंद्रमा आज कुंभ राशि में, नक्षत्र धनिष्ठा शाम चार बजकर चौंतीस मिनट तक। इसके बाद सततारका, जिसे सतभिषा भी कहते हैं। धनिष्ठा मंगल, सतभिषा राहु। योग रहेगा दस बजकर पंद्रह मिनट प्रातः तक वैधृति, उसके बाद विष्कम्भ। तदनुसार दिनांक 11 जून दिन गुरुवार। गुरुवार के दिन राहु काल का समय होता है दोपहर एक बजकर तीस मिनट से तीन बजे तक। राहु काल अशुभ समय माना जाता है, जिसमें किसी भी नए और शुभ काम के लिए प्राकृतिक रूप से मनाही है, अन्यथा राहु के प्रभाव से वो काम बिगड़ सकता है, अटक सकता है, रुक सकता है, उसमें अवरोध आ सकते हैं। लेकिन एक समय गुलिक काल कहलाता है, फिक्स होता है हर दिन का। तो गुरुवार का गुलिक काल है सुबह नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक। ये वो समय होता है जब आप कोई भी नए और शुभ काम के लिए कदम बढ़ाएंगे तो काम आपके बनते चले जाते हैं। चलिए आगे हम लोग भी बढ़ते हैं और जानते हैं आज की भविष्यवाणी, आज का भविष्य फल। सबसे पहले जानते हैं आज की मेष राशि। आज थोड़ा उठापटक शिक्षा क्षेत्र में आपको देखने को मिल सकता है। कुछ तनाव अपने मित्रों की वजह से आपको प्राप्त होगा। दोस्ती में आज सावधानी बरतने की आवश्यकता है, लेकिन व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा। बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए नौकरी में आज प्रमोशन के चांसेज हैं। बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में कुछ रुके कार्य आपके बन सकते हैं।
गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। आज कोई दोस्त बहुत करीब से मदद करेगा। दाम्पत्य जीवन में उठापटक के साथ कुछ बेहतर होने की उम्मीद लग रही है, लेकिन लव लाइफ में कुछ उठापटक बढ़ जाएगी। आज किसी दोस्त के कारण कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और जुकाम बुखार की परेशानी रहेगी। आज कुंभ राशि के चंद्रमा के कारण आज कुछ दवाओं पर खर्च बढ़ सकता है। उपाय के तौर पर आज माँ दुर्गा का ध्यान करके उन्हें लाल पुष्प अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है, आज बड़ों की सलाह को अनदेखा कदापि न करना है। शुभ रंग आपके लिए आज काला है, भाग्य प्रतिशत 54। वृषभ राशि, तनाव से बाहर आएंगे, पढ़ाई में मन लगेगा। आज मित्रों का सानिध्य रहेगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में रुकावट दूर हो रही है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ अनुकूलता आज अपने आप आ रही है। प्राइवेट सेक्टर में मुश्किलों से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ उन्नति स्वतः मिल जाएगी। धन की स्थिति बहुत अच्छी, बिजनेस क्षेत्र में रुके धन की प्राप्ति, शादी की चर्चा हो सकती है। मकान आदि की चिंता दूर हो जाएगी। सरकारी क्षेत्र में उठापटक रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर किसी तरह से आज सकारात्मक नहीं है। सरकारी क्षेत्र में कुछ बड़ी मुश्किलें भी आ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन आपका उत्तम रहेगा। दाम्पत्य जीवन में परेशानियों का अंत होगा। मुश्किलों से बाहर आएंगे। पति पत्नी के बीच तनाव खत्म हो रहा। स्वास्थ्य आज आपका बेहतरीन रहेगा। जुकाम बुखार से मुक्ति मिलेगी। आज छाती में दर्द कम रहेगा, लेकिन दाम्पत्य जीवन और लव लाइफ दोनों में उठापटक कुछ हो सकता है। यहां आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। रिश्तों को आज दिल से निभाने की कोशिश करिएगा, दिमाग मत लगाइएगा। प्रयोग क्या करना चाहिए आज वृषभ राशि वालों को? कच्चा चावल किसी जरूरतमंद को दे दीजिएगा। और क्या नहीं करना है, आज किसी छोटे बच्चे को परेशान मत करिएगा, आंख ना दिखाइएगा। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत 49। मिथुन राशि, आप पर कुछ लांछन लग सकता है। पढ़ाई आज कदापि नहीं हो पाएगी। शिक्षा में मुश्किलें आ रही हैं। शिक्षा क्षेत्र में कुछ तनाव की स्थितियां अपने आप बन रही हैं। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की मुश्किल नहीं आएगी। बिजनेस में किसी तरह की दिक्कतों से बाहर आएंगे। कोई बहुत बड़ी समस्या आज अपने आप दूर हो जाएगी। प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। नई नौकरी की संभावनाएं बनती हैं। मित्रों का सानिध्य रहेगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर फील करेंगे। किसी पुरानी बात के खुल जाने से आज तनाव पैदा हो सकता है। वाहन से चोट आदि की संभावना बनती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पति पत्नी के मध्य किसी तरह का विकार नहीं आएगा। पति पत्नी एक दूसरे को समझने के प्रयास में सफल होंगे। लव लाइफ बेहतरीन, किसी तरह की परेशानी नहीं। लव लाइफ में कुछ उलझन अपने आप दूर हो रही है। स्वास्थ्य की स्थिति थोड़ी दिक्कत कर सकती है। हेल्थ वाइज कुछ परेशानियां आएंगी। स्वास्थ्य में कुछ बड़ा तनाव आज आपको महसूस होगा।
आज किसी भी चीज़ को लेकर के बहुत उलझना नहीं है आपको। स्वास्थ्य को लेकर के सजग रहिएगा। आज का दिन किसी छोटी मोटी सर्जरी की तरफ भी इशारा करता है। प्रयोग क्या करना चाहिए आपको? भगवान गणेश का ध्यान करें। ओम गं गणपतये नमः। क्या नहीं करना है आज? ज़्यादा दूसरे के काम में अड़चन नहीं डालना है। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 57। कर्क राशि, मानसिक शांति मिलेगी, तनाव से मुक्ति मिलेगी, धन की स्थिति अच्छी है, पढ़ाई बेहतर करेंगे, व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में कोई रुकावट कोई बाधा नहीं आएगी, व्यापारिक नुकसान से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता है आज, नई नौकरी की संभावना है, नौकरी में आ रही बाधाएं दूर होंगी। दाम्पत्य जीवन बताऊंगा मैं, पहले सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ उलझनें कम हो रही हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ तनाव समाप्त हो रहा है। सरकारी क्षेत्र में मानसिक शांति मिलेगी। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, दाम्पत्य जीवन में किसी तरह का दुराव नहीं आएगा। मैरिड लाइफ बेहतर, आज एक दूसरे को समझने के प्रयास में सफलता मिलेगी। लव लाइफ में उलझने हैं, आज रिश्ते को लेकर के संजीदा रहने की आवश्यकता है, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखना है, बिल्कुल समर्पित भाव से अपने आप को संयत और शांत रखिएगा। स्वास्थ्य में आज माइग्रेन की समस्या, छाती में दर्द, ब्लड प्रेशर की शिकायत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज गौ माता को हरा चारा दीजिएगा, लेकिन क्रोध किसी के ऊपर आज नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत 52। सिंह राशि, आज सिंह राशि वालों के लिए किसी करो मरो की स्थिति से कम नहीं है। शिक्षा के मामले में बहुत मेहनत करना पड़ेगा, शिक्षा जैसे हाथ से निकल रही है। कुछ मानसिक स्थिति हिलेगी, व्यक्तिगत रिश्ते प्रभावित होंगे। स्वयं को बहुत साध करके सावधानी के साथ कदम बढ़ाना होगा, यही आपके लिए सर्वोत्तम रहेगा। आज का दिन व्यापार बेहतर करेंगे आप, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, बिजनेस की ऊंचाई आप छू सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किलों से बाहर आएंगे, प्राइवेट सेक्टर में तनाव से मुक्ति मिलेगी, प्राइवेट सेक्टर में आज अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। सरकारी क्षेत्र में उलझनें बढ़ रही हैं, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति ठीक नहीं है। सरकारी क्षेत्र को लेकर के बहुत सहज और सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन आपका बेहतर है, रिश्ता मधुर रहेगा, पारिवारिक समर्पण का भाव भी बना रहेगा। आज का दिन प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए जो लव लाइफ में इन्वॉल्व है, ब्रेकअप हो सकता है, सावधानी बरतें, तनाव से मुक्ति अपने आप को मुक्त रखने की कोशिश करें। उपाय क्या करना चाहिए आज?
बताऊंगा पहले स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ और शुगर की समस्या आज हो सकती है। प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को दूध का दान करिएगा। क्या नहीं करना है आज, खुद को कमतर नहीं आंकना है, कम नहीं आंकना, अपने आप को अंडर एस्टिमेट नहीं करना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत चौंसठ। कन्या राशि, परिस्थितियां बहुत अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, मानसिक शांति रहेगी। कोई बहुत बड़ा काम आपका बनने जा रहा है। आज खूब मन लगाकर पढ़ेंगे। व्यापार की स्थिति अच्छी है, बिजनेस में उलझनों से बाहर आएंगे, व्यापारिक नुकसान बिल्कुल खत्म हो जाएगा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में आज नौकरी हाथ से जा सकती है। किसी पुराने गड़े मुर्दे के आधार पर आपको आज फायर किया जा सकता है, सावधान रहें। आज सरकारी क्षेत्र वालों के लिए धन की स्थिति अच्छी है। शादी अगर नहीं हुई है तो आज शादी तय हो सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पत्नी की बातों को आज आप अगर दिल से नहीं लगाएंगे तो सब कुछ सामान्य रहेगा। अगर आपकी राशि कन्या है और आप महिला हैं तो आपको पति की बातों को दिल से नहीं लगाना है। आज लव लाइफ की स्थिति उठापटक वाली है। बैक की प्रॉब्लम स्वास्थ्य के मामले में और घुटने की तकलीफ परेशान करेगी। प्रयोग के तौर पर आज का दिन बेहतर करने के लिए, दिनांक 11 जून को बेहतर करने के लिए अपने उल्टे हाथ में थोड़ा सा सरसों का तेल रगड़ लीजिएगा, दिन अच्छा बीतेगा। क्या नहीं करना है, उधार किसी को भी नहीं देना है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत 51। तुला राशि, दिनांक 11 जून, दिन गुरुवार। पढ़ाई के मामले में उठा पटक रहेगा। शिक्षा आज थोड़ी सी नोक झोंक वाली रहेगी, जैसे किसी दोस्त से परेशानी हो गई, टीचर से कोई परेशानी हो गई। आज कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो पढ़ने से आपको विमुख कर दें। तुला राशि, 11 जून गुरुवार। व्यापार, नया रिस्क नहीं लेना है। पार्टनरशिप आज बाधित है, पार्टनरशिप बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन व्यापार पैसे के मामले में आज चिंता हर लेगा। कहीं से अकस्मात धन की प्राप्ति होगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए नौकरी में उठापटक रहेगा, बॉस के साथ विवाद संभावित है। आज गवर्नमेंट सेक्टर के लिए सब कुछ बहुत सामान्य है, सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, पति पत्नी के मध्य तनाव खत्म हो रहा है, पति पत्नी के साथ एक दूसरे के साथ युद्ध में लेवल छू लेंगे आप। लव लाइफ जबरदस्त, किसी तरह की स्थिति खराब नहीं होने पाएगी। लव लाइफ में सब कुछ बहुत सामान्य रहेगा।
आज स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को किडनी की समस्या कुछ अगर पहले से है परेशान करेगी, सांसों की दिक्कत हो सकती है, स्किन प्रॉब्लम से मुक्ति मिलेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए आज तुला राशि वालों को? आज सरसों के तेल का दिया घर के दक्षिण भाग में जला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? बड़ों को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 58। वृश्चिक राशि, उलझने रहेंगी थोड़ी सी, पढ़ाई आज कम कर पाएंगे, पढ़ाने शिक्षा से मन विमुख होगा। आज शिक्षा का क्षेत्र आपका थोड़ा तनावग्रस्त है। आज का दिन आपके लिए कुछ टफ सिचुएशन पैदा कर सकता है, खुद को संभालने की आवश्यकता है। आज वृश्चिक राशि वालों को वृश्चिक राशि वालों को आज व्यापार में उन्नति अवश्य प्राप्त होगी। बिजनेस में आ रही बाधाएं दूर हो रही हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ मुश्किलें आ सकती हैं आज, बैक की प्रॉब्लम और एड़ियों में समस्या हो सकती है। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आज प्रमोशन और स्थानांतरण दोनों की खुशखबरी मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ रिश्ता मधुर रहेगा। पति पत्नी के मध्य किसी का भी प्रवेश आज पूर्णतः वर्जित रहेगा, लेकिन लव लाइफ में उठापटक रहेगा, कोई ना कोई हस्तक्षेप आज जरूर हो रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज आपको दांतों की समस्या और गर्दन में समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज का दिन बेहतर करने के लिए आपको थोड़ा सा गुलाब जल अपने आप पर छिड़क लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? भूल कर भी किसी को सलाह मत दीजिएगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत छाछठ। धनु राशि, दिनांक 11 जून, दिन गुरुवार। पढ़ाई के मामले में आज बहुत उठापटक महसूस करेंगे। शिक्षा कहीं से भी ठीक नहीं चलेगी। शिक्षा का मामला आज आपका टफ है। शिक्षा क्षेत्र में कुछ उलझन, कुछ तनाव, कुछ परेशानी रहेगी ही रहेगी। व्यापार अच्छा चलेगा, व्यापार में कोई समस्या नहीं है। कोई नई स्ट्रेटजी बना सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में प्रमोशन और वाहन का सुख मिल रहा है। सरकारी क्षेत्र में बॉस आज किसी बात पर आप पर आप पर आरोप लगा देगा। आज आपको बहुत गवर्नमेंट सेक्टर में अगर हैं आप, धनुराशि है, तो बिल्कुल बॉस को सुनने की कला विकसित कर लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन बेहतर रहेगा, स्मूथ चलेगा। लव लाइफ टफ है, यह मामला उठापटक वाला है। लव लाइफ कहीं से भी ठीक नहीं है। लव लाइफ को लेकर के आज बहुत उलझनें बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य आपका बैक की प्रॉब्लम और घुटने की तकलीफ, आंखों की समस्या, दांतों की समस्या परेशान करेगा। बृहस्पति नीच का है तो क्या कर सकते हैं? प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज माँ दुर्गा का ध्यान करिएगा। ओम दुम दुर्गायै नमः। कितना प्यारा सा मंत्र है, बस छोटा सा है, जपते रहिएगा। क्या नहीं करना है?
झूठी कसम नहीं खानी आज। बैंगनी रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, दिनांक 11 जून, दिन गुरुवार। जबरदस्त दिन है, खूब मन लगेगा पढ़ने में। छोटे बच्चों को तो गजब का आज आनंद आएगा। दोस्तों का भी आज बहुत साथ मिलेगा। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस में उठापटक है। आज प्राइवेट सेक्टर वालों को वाहन का सुख और शादी तय हो सकती है, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में बॉस अचानक ना जाने किसी बात पर आप पर नाराज हो सकता है। आज याद कर लीजिएगा, कोई काम कहा है तो पूरा करके जाइएगा। ध्यान दीजिए, गवर्नमेंट सेक्टर। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बस आज पत्नी को प्रसन्न करने का प्रयास आपको करना पड़ेगा। संतान का सुख मिलेगा। आज लव लाइफ प्रभावित होगा, शादी की चर्चा कदापि ना करिएगा। थोड़ा अपने आप को लो प्रोफाइल रखेंगे प्रेमिका के सामने या प्रेमी के सामने तो बेहतर रहेगा। मकर राशि वालों के लिए आज स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज ब्लैक कलर आपको पहनना बहुत शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज उधार नहीं देना है। काला रंग शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, 11 तारीख, 11 जून, दिन गुरुवार। बहुत अच्छा दिन है, किसी तरह की परेशानी नहीं रहेगी। हर प्रकार की शुभता और प्रसन्नता आपको प्राप्त होगी। आज व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में नई स्ट्रेटजी बनेगी। आज कोई रुके धन की प्राप्ति भी अपने आप हो जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ उलझने अपने आप परेशान करेंगी। प्राइवेट सेक्टर में जल्दीबाजी मत करिएगा। कोई भी निर्णय लेने से पहले दो चार सीनियर्स जूनियर्स से सलाह मशवरा करिएगा। सरकारी क्षेत्र अच्छा है, रुके धन की प्राप्ति होगी। आज मकान का सपना पूरा होगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, रूठी पत्नी वापस आएगी। आज रिश्तेदारों से कुछ न कुछ बातचीत करके रिश्ते को निभाने की कोशिश करिएगा। लव लाइफ थोड़ा टफ रहेगा, जल्दीबाजी नहीं करनी है, तनाव से अपने आप को बचाने की कोशिश करनी है। स्वास्थ्य आपका बेहतर है। आज का दिन दवाओं को परे करना है, सब कुछ आपके लिए सकारात्मक रहेगा। उपाय क्या करना है, आज दो पौधों में पानी डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज बड़ों की सलाह अनदेखा मत करिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत 60। अंतिम राशि मीन, दिनांक 11 जून, दिन गुरुवार। अद्भुत दिन है आपका, किसी तरह के तनाव की स्थिति नहीं, कोई बड़ी परेशानी नहीं, कुछ बहुत सकारात्मक हो रहा है, लेकिन व्यापार प्रभावित करेगा आज। बिजनेस के लिए आज उलझन बढ़ेगी। कोई सरकारी मशीनरी से कुछ जांच पड़ताल भी आ सकती है। प्राइवेट सेक्टर आपका बेहतर है, प्राइवेट सेक्टर में कोई मुश्किल नहीं है। सरकारी क्षेत्र के लिए कुछ बड़ी मुश्किलें हैं। गवर्नमेंट सेक्टर को बहुत सावधानी के साथ आगे लेकर चलें। दाम्पत्य जीवन आपका बहुत उत्तम है, पति पत्नी के मध्य तनाव खत्म, लव लाइफ अद्भुत। शादी की चर्चा कर लीजिएगा दोपहर के बाद। रिस्क लेना सततारका नक्षत्र में शुभ होता है।
आज का दिन स्वास्थ्य के मामले में एड़ियों में समस्या, यूरिक एसिड आपका बढ़ सकता है और थोड़ा सा लीवर प्रॉब्लम भी करेगा। अगर पहले से पेशेंट हैं या अल्कोहलिक लीवर है, फैटी लीवर है तो ध्यान दीजिएगा। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज का दिन एक माला गायत्री मंत्र का जाप स्नान करके कर लीजिए। टफ लगे तो किसी ज़रूरतमंद को चीनी का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है, अनजान से दिल की बात न करिएगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत 53, तिरपन। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष चाक्षर वृषभ धा, मिथुन ताक्षर कर्कहा, सिंह बाक्षर कन्या पा, तुला नाक्षर वृश्चिक टा, धनु काक्षर मकर चा, कुंभ लाक्षर मीन वा। बहुत छोटे सा अक्षर, अद्भुत चमत्कार और सफलता, अद्भुत। क्या उपाय करना चाहिए? यही उपाय है कि इसे लिखकर अपने पास रख लीजिए आप। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज दिनांक 11 जून की सक्सेस की। उल्टे हाथ की छोटी अंगुली में थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लीजिएगा और यही आज के दिन का चमत्कारिक सक्सेस की है। घर बैठे शांतिपूर्वक मोहब्बत के साथ अपने आप को प्रसन्न रखते हुए कदम आगे बढ़ाइए और हमारी शुभकामनाओं का, आशीर्वाद का पिटारा लेकर जाइए। बहुत बहुत शुक्रिया। और हाँ, 17 जून से 21 जून सूर्य ग्रहण के उपलक्ष्य में कुछ आपके लिए विशेष आयोजन है। Nine three five four six one nine two five zero पर कॉल करके शैलेश जी से बात कर लीजिएगा। आपके बहुत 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 शुभ दिन की मंगल कामना। नमस्कार, श्री कृष्णा, जय श्री राधे।